देखिए banknifty के अंदर अब हम बुलिश कब होंगे, बिल्कुल ध्यान से देखना। देखिए जब तक इस लेवल के ऊपर banknifty सस्टेन नहीं कर जाती है, जो कि लेवल निकल के आ रही है चौवालीस हज़ार पचास का, जब तक इस लेवल के ऊपर एक दिन का कैंडल नहीं सस्टेन कर जाती है तब तक हम banknifty के अंदर बिल्कुल भी बुलिश नहीं होंगे, यानी कि बाय करने के बारे में नहीं सोचेंगे। बिल्कुल ध्यान से समझना, लॉजिक के साथ मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा। यहाँ पर देख सकते हैं जब भी इस लेवल के ऊपर आई banknifty कितना बड़ा रैली देखने को मिला, अप्रॉक्स 1600 पॉइंट का रैली देखने को मिला। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। banknifty के अंदर अब हम एग्रेसिव सेल साइड के तरफ कब जाएंगे? सेल साइड के तरफ अब हम जाएंगे जब ये वाला लेवल यहाँ पर ब्रेकडाउन कर जाती है, जो कि लेवल आप लोग यहाँ पर क्लियर कट देख सकते हैं तैंतालीस हज़ार तीन सौ पचपन का लेवल है ये। जब इस लेवल के नीचे एक दिन का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम banknifty के अंदर एग्रेसिव सेल साइड के तरफ जाएंगे, यानी कि हम पुट बाय करेंगे। जब तक इस रेंज के अंदर banknifty कामकाज करती है, जो कि रेंज है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं चौवालीस हज़ार चौवालीस से लेकर के तैंतालीस हज़ार तीन सौ पचपन तक का जो ये रेंज है, ये क्या है, ये न्यूट्रल रेंज है। इस रेंज के अंदर आप लोगों को कॉल और पुट के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। अब चलिए अब हम बिना देरी करते हुए हम कल का ट्रेड प्लान करते हैं, यानी कि मंगलवार का ट्रेड प्लान करते हैं। अब आप लोग देख सकते हैं हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर OPTION TRADING TECHNICAL ANALYSIS में। तो फटाफट से भाई मेरे आप लोग लाइक कर दे, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले, ज़रूर क्लिक कर लें। अब देखिए, अब जो banknifty के अंदर जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाली है वो रहने वाली है ये वाला लेवल, जो कि आप लोग यहाँ पर लेवल देख सकते हैं तैंतालीस हज़ार आठ सौ सत्तर का। मान लीजिए अगर यहाँ पर मंगलवार के दिन यानी कि कल के दिन banknifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना है। लॉजिक क्या है, आप लोग यहाँ पर लॉजिक को देख सकते हैं। इसी लेवल के नीचे banknifty गैप डाउन खुली और कितना बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला। तो अगर कल के दिन banknifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर बायर का माइंडसेट क्या होगा, इस लेवल के ऊपर वो लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तगड़ा बाइंग करेंगे। लेकिन देखिए आप लोगों का साइकोलॉजी यहीं पर तो देखना है। यहाँ पर मार्केट आप लोगों का पेशेंस को देखता है। यहाँ पर क्या होगा, बहुत सारे बायर को एक्टिव कराए जाएंगे और उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख लेना 95% इसकी एक्यूरेसी है। इस लेवल से आप लोगों को करेक्शन देखने को मिल सकता है। इसे बिल्कुल अपने चार्ट के ऊपर इस लेवल को मार्क कर लेना। बिल्कुल भी गैप अप ओपनिंग लेने के बाद इस लेवल के ऊपर आप लोगों को कॉल के बारे में नहीं सोचना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। यहाँ पर कंडीशन को बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। यहाँ पर अगर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर आप लोगों को 30 मिनट वेट करना है, यानी कि 9:15 से लेकर के 10 बजे तक यहाँ पर वेट करना है। कैसे वेट करना है बिल्कुल ध्यान से सुनना। मान लो यहाँ पर गैप अप ओपनिंग ले लेती है और इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर जब एक रेंज बनाती है ना, और उस रेंज को जब यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तभी आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं। इससे पहले आप लोगों को यहाँ पर कॉल के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है। यहाँ पर आप लोगों का पुट की एंट्री बनेगा। लॉजिक मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता ही दिया। अगर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है banknifty तो यहाँ पर बहुत सारे बिगिनर क्या करेंगे, कॉल बाय कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को ये नहीं पता है जो इस लेवल से करेक्शन देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप लोग सेफ पुट बाय कर सकते हैं। यहाँ पर कंडीशन सिर्फ दो ही होंगी कॉल बाइंग करने का। पहला कंडीशन मैंने आप लोगों को बता ही दिया, कंसोलिडेट पर यहाँ पर एंट्री लेना है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है ना और आप लोगों को बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 44,070 का, जहाँ से हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है।
अब मान लो अगर कल के दिन यानी कि मंगलवार के दिन यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है banknifty, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, बिल्कुल लॉजिक को समझना बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है ना, तो यहाँ पर बिल्कुल भी ये रेंज अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें, बिल्कुल भी कॉल और पुट के चक्कर में आप लोगों को यहाँ पर नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो, जो कि रेंज है 43,790 से लेकर के 43,531 तक का जो ये रेंज है, ये क्या है, ये पूरा का पूरा ट्रैप जोन है। इस जोन के अंदर आप लोगों को कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, जो कि लेवल है 43,870 का, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो banknifty के अंदर जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहने वाली है वो रहने वाली है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है, आप लोग देख सकते हैं, जो कि लेवल है 43,506 का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल है। मान लीजिए अगर कल के दिन banknifty इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जिसकी चांसेस बहुत ही कम है, 1% मान लीजिए अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, वेट करना होगा। गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है या फिर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर जब एक रेंज बनाएगी और उस रेंज को जब यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 43,250 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब आप लोग देख सकते हैं nifty50 का चार्ट है ये। nifty50 के अंदर जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, उसे बिल्कुल अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें। आइए पहले बिल्कुल लॉजिक के साथ समझ लेते हैं। देखिए निफ्टी के अंदर जो ट्रेंड है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा एक ट्रेंड लाइन बन के आ रही है, जिस ट्रेंड लाइन को प्रॉपर तरीके से nifty50 के अंदर क्या कर रही है, रिस्पेक्ट दे रही है। आप लोग देख सकते हैं जब भी इस ट्रेंड लाइन के पास आती है nifty50, करेक्शन देखने को मिलता है कि नहीं मिलता है। यहाँ पर देख सकते हैं इसी ट्रेंड लाइन के नीचे अभी nifty50 क्या कर रही है, ट्रेड कर रही है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो अभी nifty50 का ट्रेंड क्या है, डाउन ट्रेंड है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन nifty50 यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर क्या कर देती है, ब्रेकआउट कर देती है, जो कि लेवल है 19,822 का, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हो, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 19,870 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। अब मान लो अगर कल के दिन nifty50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, बिल्कुल ध्यान से समझना लॉजिक को। यहाँ पर मान लीजिए अगर 30 से लेकर के 40 पॉइंट तक का गैप अप ओपनिंग ले लेती है nifty50, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर वेट करना होगा। जब इस लेवल के ऊपर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है और बुलिश कैंडल के अंदर आप लोगों को यहाँ पर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है, यहाँ पर आप लोगों को ट्रिपल कंफर्मेशन जब मिल जाती है और हमारे कंडीशन को यहाँ पर फुलफिल करती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हो। अब मान लो अगर कल के दिन nifty50 80 से लेकर के 100 पॉइंट का गैप अप ओपनिंग ले लेती है, यानी कि इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है जो कि लेवल है 19,870 का, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी कॉल के बारे में नहीं सोचना है, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है। लॉजिक क्या है बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए। अगर यहाँ पर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर बायर को एक्टिव कराया जाएगा और उसके बाद इस लेवल से आप लोगों को रिवर्सल देखने को मिल सकता है। यहाँ पर एंट्री कैसे बनेगी, पहला कंडीशन यहाँ पर होगी गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और आप लोगों को बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और आप लोग यहाँ पर 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल के ऊपर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर जब एक रेंज बनाएगी और उस रेंज को जब यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर कॉल की एंट्री सेफ बना सकते हैं, या फिर जब इस रेंज को यहाँ पर क्या कर देती है, ब्रेकडाउन कर देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं। अब जो nifty50 के अंदर जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है 19,740 का।
मान लीजिए अगर कल के दिन nifty50 से लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी जल्दबाजी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है। यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और आप लोगों को बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है, तब तो आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 19,690 का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ banknifty nifty50 की सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।